Hello friends, Monika's Kitchen में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए instant kalakand की रेसिपी लेके आई हूँ। इस kalakand की मिठाई को आप 15 मिनट्स में बना सकते हैं। यह परफेक्ट हलवाई जैसी दानेदार और सॉफ्ट मिठाई बनेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं instant kalakand की रेसिपी। instant kalakand मिठाई बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है। उसमें हम दो cup milk powder डाल देंगे, हाफ कप चीनी डालेंगे। क्योंकि milk powder में फैट नहीं होता है तो फैट के लिए हम इसमें वन फोर्थ कप ghee डालेंगे, हाफ टी स्पून इलायची पाउडर डाल देंगे। अब इसके बाद हम इसमें थ्री फोर्थ कप दूध डालेंगे। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसे हम कुक करेंगे। कुक करने के लिए यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है। अब मिश्रण को इस पैन में हम डाल देंगे। अब इसके बाद हम इसे लो फ्लेम पर टू टू थ्री मिनट्स के लिए कंटिन्यूअस चलाते हुए कुक करेंगे। टू टू थ्री मिनट्स हो गए हैं इसे कंटिन्यूअस चलाते हुए। आप देख सकते हैं कि ये धीरे धीरे पैन छोड़ने लग गया है, एक डो के फॉर्म में आ जाएगा। जैसे ही ये कंप्लीट पैन छोड़ देगा, एक डो के फॉर्म में आ जाएगा, वैसे ही हम अपने फ्लेम को ऑफ कर देंगे। आप देख सकते हैं अब ये एक डो के फॉर्म में आ गया है और पैन को छोड़ने लग गया है। तो अब इस टाइम आपको फ्लेम को ऑफ कर देना है। अब इसे सेट करने के लिए हम यहाँ पर एक टीन ले लेंगे। अगर आपके पास केक टीन नहीं है तो आप थाली या प्लेट भी ले सकते हैं और इसमें हम ghee से ग्रीस कर देंगे और उसके बाद हम इसमें अपने डो को डाल देंगे। मैंने इवनली इसे चारों तरफ फैला के अच्छे से सेट कर लिया है। अब इसके ऊपर हम ड्राई फ्रूट्स की गार्निश करेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम chopped पिस्ताचो डालेंगे, फिर उसके बाद chopped कैश्यू नट्स डालेंगे, उसके बाद इसमें थोड़े से rose petals डालेंगे। उसके बाद स्पून की सहायता से हम इस पे टैप कर देंगे ताकि जो ड्राई फ्रूट्स है इसमें अच्छी तरह से चिपक जाए। अब इसे हम फ्रिज में सेट होने के लिए दो से तीन घंटे के लिए रख देंगे। दो से तीन घंटे हो चुके हैं, हमने अपने kalakand को निकाल लिया है। अब इसे हम कट करेंगे पीसेस में।
तो मैंने इसे पीसेस में कट कर लिया है। तो ये हमारे कलाकंद बनके रेडी है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें, ताकि जो भी मैं नया वीडियो डालूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा।